हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो माई चैनल बेबी मॉमी हैल मैं मेगा आपका अपने चैनल में बहुत-बहुत सागत करती हूं कैसे आप लोग आइधिंक सब्सवस्तों गर बहुत ही खुश होंगे दोस्तों गर्मी के मोसम में बच्चों को उल्टी की समस्या लगी ही रहती है के जड़े कारन बच्चे को उल्टी को जाती है तो घबरान 2050 जड़ेंग उल्टाइच आए तो आपको गबरानी की जरूरत है आप बात कर लेते हैं कि कभी-गभी बच्चे को बधाज्मी उल्टी हो जाती है अगर आप डोक्टर के पास नहीं जाना है तो उमेद करूंगी दोस्तो आज काई वीडियो आप अच्छा लगे चैनल को सबस्क्राइब किचीए गप दोस्तों सबसे पहली चीज़ यह सारी चीज़े मैं आपको बता रही हूँ यह बता रही हूँ एक साल से बड़े बच्चे के लिए क्योंकि एक साल से छोटा बच्चा ज्यादा तर जो है दूद पर ही रहता है और एक साल से छोटे बच्चे को बहुत सारी चीज़े नहीं ख पिर सुप पकाकर बचल को दीजिए इन सबी में डाइजिश्टिव भूण होते हैं जो बच्चे की पाचे सही दूद को हजम करने में मदद करते हैं तो आप बच्चे को ये चीजे दूद में पका कर दे सकते हैं, क्योंकि छोटे बच्चे का दूद बन नहीं क्या जा सकता है, क्योंकि बच्चा को उस आहर उच्छी मातरा में नहीं ले पाता है, कि आप बच्चे को दूद ना दे, अगर बच्चे को ये सारी चीजे पका कर दूद में आप देते हैं तो दूद हजंपी होगा और बचचे कर डयजिस्ट लिस्टम भी खुगा अब बात कर लेते हैं एक साल से बड़े बचचे की WE के सबसे बदे हो रहे हैं तो सबसे पहली चीज है आपको ठीहां रखने हैं कि बच्चे को लिक्वुड देते दोसरी चीज है दोस्तो अगर आपके घर में अध्रक अभेलेबल है तो आप क्या करें अध्रक का रस निकाल कर उसको बच्चे को दे ऐसे बहुत तीखा लगता है तो उसमें शेहर मिला कर दे सकते हैं अध्रक में डाइजिस्टिक गुण होनी के कारण अध्रक बच्चे के पेट में काफी आराम करता है और उल्टी को रोगने में काफी मदद करता है पुदीना आप बच्चे को दे सकते हैं पुदीनी की ताजी पत्या लीजिए उसका रस निकाली उसमें थोड़ा सा नीबो और शेहत मिला पर बच्चे को दीजिए तुरंद बच्चे को डाकार भी आएगी अगर खाने के कारण बच्चे को ऐसा हुआ है तो वो खाना भी हजब हो जाएगा और बच्चे की उल्टियां भी बंद हो जाएगी सौफ बहुत कारगर है सौफ को पानी में उबाल लें और आधा कब पानी कर लें उसका तो बच्चे को दो तीन बार में पिलाएगा इससे बच्चे के पेट में किसी भी तरह का इंफेक्शन हुआ है तो वो ठीक हो जाएगा इसके अलावा बच्चे को आप जीरा दे सकते हैं पाचन क्रिया को सुधारने में जीरा बहुत मदद करता है आप चाहें तो जीरो को भूल लीजिए और उसका पावडर बना कर बच्चे को दे दीजिए पानी के साथ अगर बच्चा खा लेता है तो बच्चे को इससे काफ दीजिए थोड़ दो इलाईची का पावडर मनाईए आदव चम्मत चीनी में बच्चे को देव दीजिए इसे क्या होगा कि जितने भी चीजे में आपको बता रही हूं सारी एक साथ नहीं करनी है आप एक एक करकी चीजे इस्तेमाल करनी है और उसमें टैंग याप रखना अगर आपका बच्चा यह सब चीजे ले पाता है तो इससे बच्चे का डाइजिस्टि शिटम तो अच्छा होगा ही सोगा साधे साथ बच्चा चीजों को अच्छे से हजम कर पाएगा बच्चे की उल्टियां बंद हो जाएंगी और आपके बच्चा आगे तक के लिए आप भीर situation भी कभी कभी हो जाती है तो अम्मीद करती हूं दोस्तों आज कहीं वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले थैंक यू फो वोचिंग बेब थैंक यू नमस्कार